इस टाइम मैं झज्जर के इनेलो दफ्तर में मौजूद हूं और आप सभी को बता दूं कि चार तारीख को चौधरी abhay singh chautala के नेतृत्व में झज्जर में प्रोग्राम होने वाला है। झज्जर का दौरा करेंगे। इसी सिलसिले में पूरी झज्जर कार्यकारिणी आज इनेलो दफ्तर में इकट्ठी हुई है। एक रूपरेखा तैयार की जा रही है और आप सभी को ये भी बता दूं कि आप सभी जानते भी होंगे कि abhay singh chautala जिधर भी जा रहे हैं सैकड़ों की तादाद में लोग हैं इनेलो में शामिल हो रहे हैं और इनेलो की चर्चा भी चारों तरफ हो रही है। जिला प्रधान से हम शुरू करते हैं। प्रधान जी, चार तारीख के प्रोग्राम की क्या रूपरेखा रहने वाली है और ये मीटिंग किस लिए आपने बुलाई है?
देखो, चार तारीख को अभय भाई साहब का आपने बताया ही है, चार तारीख को अभय भाई साहब का प्रोग्राम है, उसकी तैयारी के लिए। और लोगों में अब रुझान बन रहा है। वो लोग कहते हैं, हम कई जगह जाते हैं, मिलते हैं लोगों से, ने बोला भाई पहले तो कह देते थे कि भाई आपका जो है ना रूखा आदमी है, और अब कहते हैं, लोग कहते हैं भाई आपका आदमी मजबूत है, वजन है, और इस बार आपका समय है। ये आम आदमी के मुंह पर आ गया है।
हर जगह जहां प्रोग्राम हो रहे हैं लोग भी शामिल हो रहे हैं, चाहे जेजेपी से हों, बीजेपी से हों। इसका कारण रामकिशोर चाहर क्या मानते हैं, क्यों शामिल हो रहे हैं इनेलो में दोबारा से लोग?
देखो, हर आदमी देख के ये देख रहा था कि भाई हमारे इनका काम देखा, इन्होंने कहा था हम ये करेंगे वो करेंगे, लोगों का काम करेंगे। अब इन्होंने देख लिया वही ढाक के तीन पात है, जो पहले कोई अंतर नहीं है। लोगों ने जो कहते थे किसानों के हित में काम करेंगे, वो किसानों के हित में होया नहीं, किसानों के हित में तो एक ही है, ओम प्रकाश चौटाला। ओम प्रकाश चौटाला का के अभय सिंह जी, अभय सिंह जो कहता है वो करता है। अब जो आप देखो किसानों के लिए कोई नहीं निकला। सबसे पहले चौटाला साहब ने, अभय भाई साहब ने आवाज़ उठाई जाके। तो ये क्या है, किसानों की जिसके अंदर ही वो है, तो इसलिए जो है ना, अब भिवानी में देखो, भिवानी में सारे को इनवाइट कर लिया, किरण, किरण को भी, अच्छा वहाँ का जो एमपी है उसको भी इनवाइट कर लिया, ना ना लॉकडाउन है, अभय भाई साहब से कांटेक्ट किया, ला अभी आया, उसी टाइम पहुँच गए। तो जिसके अंदर है भाई किसानों के प्रति चीज है, दर्द है, वही भाग के जाएगा। इन्होंने पता है कि भाई किसानों के साथ क्या हो रहा है, किसानों, ये किसान है, दुख दर्द का पता है, कैसे किसान किस हालात में गुजर रहा है पता है। ये तो जो है ना एसी कमरों में कर रहे हैं, अंतर क्या है?
मतलब जो लोगों के बीच रहेगा अब वही है लोगों का नेता बनेगा।
बिल्कुल, इसमें दो राय नहीं है, ये तो है ही। और बीच में रहने वाला को यही है।
जी जी।
नरेश प्रधान मेरे साथ हैं। प्रधान जी, चार तारीख का प्रोग्राम भी आ गया है और आप इनेलो में शामिल हुए हो, तो आपके क्षेत्र का पहला प्रोग्राम है ये, तो क्या कहेंगे इसके बारे में?
सबसे पहले तो पत्रकार साथियों का मैं स्वागत करता हूं समूची कार्यकारिणी की तरफ से, प्रधान जी की तरफ से, अपनी तरफ से INLD के कार्यालय में। और चार तारीख को अभय सिंह जी झज्जर आ रहे हैं, लेकिन उनके जो संवाद यात्रा है, जो लॉकडाउन का पालन करते हुए सोशल डिस्टेंस को भी मेंटेन कर रहे हैं और संवाद कर रहे हैं जनता के साथ और सीधा संपर्क कर रहे हैं। और आज आप जाओ, सामूहिक स्थान पर जाओ, ब्लॉक में जाओ, किसी दुकानदार भाई के पास जाओ, एक ही चर्चा का विषय है समूचे हरियाणा प्रदेश के अंदर, होडल से लेकर सिरसा तक और मेवात से लेकर कालका तक, कि अब abhay singh chautala मर्द आदमी है और बात का धनी है और सबको देखा बारी बारी, और अब की बारी abhay singh chautala की ही बारी है और यही प्रदेश का मुख्यमंत्री बनने जा रहा है। और जितने जोर शोर से पार्टियों से, चाहे कोई रूलिंग पार्टी हो चाहे विपक्ष में हो। और मैं तो एक बात और कहना चाहूँगा कि आप देखिए, जब मुसीबत का समय है तो लोगों को अवगत करने के बजाय, जागरूक करने के बजाय वातानुकूलित कमरों में ही नहीं बिल में घुसे हुए थे। और आज abhay singh chautala के संघर्ष ने और दोनों ने मजबूर कर दिया है विपक्ष को। अब वो बिलों से निकलकर बाहर आने के लिए अभय सिंह के संघर्ष को देखकर बाहर आना ही पड़ेगा, मजबूर हो गए वो। और आज जो कार्यकर्ता का सम्मान INLD में है, हर पार्टी का कार्यकर्ता अपने आप को अपेक्षित महसूस कर रहा है, उनको भी जागना पड़ेगा और इनेलो की नीतियों के कारण उनको भी अपने कार्यकर्ता को सम्मान देना पड़ेगा और गले से लगाना पड़ेगा। तो आज जो कही गई ना मुझसे, वो जमाना कह रहा है, छुपी हुई नहीं है। आज पूरे समूचे प्रदेश के अंदर छत्तीस बिरादरी एक ही बात रटे हुए है, एक ही बात उजागर हो रही है कि abhay singh chautala ही किसान का, मजदूर का, कमेरे वर्ग का, दलित समाज का भला कर सकता है। हर आदमी को बार बार देख लिया। एक पार्टी थी वो के है, जच्चा बच्चा पार्टी कौन सी है वो, हाँ, उनको वोट दिए थे।
जे जे जेजेपी का कह रहे हो?
तो आप सब जानते हैं, बहुत समझदार होगी है जनता, अब जागरूक है जनता। तो सिरसा की तरफ गया था मैं, कांडा साहब अपने साथी मित्र हैं, अपने साथ विधायक रहे, तो वहाँ गया तो पहले कांग्रेस की तरफ से कई बार ड्यूटी लगी, एक एक महीना चुनाव में अवसर मिला उन भाइयों से मिलने का, तो वहाँ कईयों से जान पहचान थी। मैंने उनको बताया भाई मैं आ रहा हूँ और आपके पास चाय भी पी लेंगे, मिल भी लेंगे, काफ़ी समय बाद इधर चक्कर लगे है। तो वो साथी हमारे को मिले, तो मैंने उनको बताया भाई राजनीति क्या रूपरेखा है इधर, क्या लोगों का विचार है। तो उन्होंने एक ही बात बताई कि जी यहाँ तो भाई बिल्लू, मैं भाई बिल्लू कौन? बोले abhay singh chautala हमारा यहाँ भाई लाडो का भाई बिल्लू नाम है उसका। तो भाई बिल्लू की ही तरफ रुझान है जनता का, छत्तीस बिरादरी का, और आने वाले प्रदेश के मुख्यमंत्री भाई बिल्लू ही होंगे, abhay singh chautala ही होंगे, अन्यथा कोई और नहीं।
आपकी भी चर्चा जिस तरह चौधरी अभय चौटाला की चर्चा हो रही है, चर्चा प्रधान जी आपकी भी हो रही है, आप शामिल हो गए। ये बताइए, चार तारीख को जहाँ भी जा रहे हैं चौधरी abhay singh chautala, नए नए लोग शामिल हो रहे हैं, चार तारीख को भी क्या झज्जर में भी देखने को मिलेगा कि लोग शामिल हुए हैं?
हर हाल में होंगे। और सरकार की जो एडवाइजरी है, दिशा निर्देश है, एक एक कार्यकर्ता inld का जागरूक है, उसकी भी अनुपालना करते हुए बड़े स्तर पर ज्वाइनिंग होगी। और ये तो शुरुआत है, ये तो टेलर है, आगे आगे आप फिल्म देखना। बहुत सारे हमारे संपर्क में है, कांग्रेस पार्टी के भी और अन्य पार्टियों की भी, चाहे वो जेजेपी हो चाहे वो बीजेपी हो, और बहुजन समाज पार्टी तो पूरी की पूरी मर्ज करे गई। भाई अभय सिंह नेतृत्व को उन्होंने स्वीकार कर लिया कि इसी के नेतृत्व में हम काम करेंगे।
ऐसा लग रहा है पहली बार पार्टी दफ्तर में आए और एकदम से घुल मिल गए लोगों में, सहज महसूस कर रहे हो?
नहीं, ये तो inld के कार्यकर्ताओं की फितरत ही है। और ये भी है, बहादुर भी इतने हैं कि जब पार्टी के प्रचार प्रसार की बात आती है, संघर्ष की बात आती है, तो हम तो बचपन से चौधरी देवीलाल से भी संस्कार हासिल करने का, आशीर्वाद करने का, उनके चरण लेने का बार बार अवसर मिला। दस साल inld में रहा हूँ अपने भाई धीरपाल के साथ और चौधरी देवीलाल के साथ भी काम करने का और सौभाग्य प्राप्त हुआ, उनसे आशीर्वाद लेने का अवसर प्राप्त हुआ। एक inld का कार्यकर्ता और दूसरी पार्टी के दस बराबर दर्जा रखता है, बराबर की ताकत, बराबर का प्रचार करने की क्षमता रखता है।
अभी प्रधान जी ऐसा तो नहीं है कि इनेलो ने अपना चश्मा चढ़ा दिया हो आपको, या खुश हैं?
मैं पूर्ण रूप से खुश हूँ और मैं राजी खुशी भली बात ही नहीं आया। मैं अपमान का घूट पी के, और मेरे जैसे सैकड़ों और हजारों कार्यकर्ता हैं कांग्रेस में जो खून के आंसू पी रहे हैं और उन्होंने लंबे समय से संघर्ष किया है, लेकिन आज उनको बेचारों को साइड में किनारे कर दिया गया। तो ये बहुत ही किसी पार्टी के लिए घातक कदम है। और मैं ये पहले भी बताया कि अब अब का संघर्ष और कार्यकर्ता का सम्मान देखकर उनको भी जागना पड़ेगा और कार्यकर्ताओं को पुचकारना पड़ेगा। लेकिन अब जो बेचारे पूर्ण रूप से तबाह हो चुके हैं, टिकट की भी उम्मीद थी और भी कामों की उम्मीद थी, तो उनको कुछ भी कर लो, अब अब राहत मिलने वाली उनको नहीं है।
जी जी जी, धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद। होम पहलवान मेरे साथ हैं। ताऊ जी आप बताएं कि चार तारीख को प्रोग्राम होने वाला है, तो मतलब क्या कुछ रहने वाला, लोग शामिल भी होंगे, क्या मानते हैं?
चार तारीख का जो प्रोग्राम होने वाला है उसमें काफ़ी लोग इसके में पार्टी को ज्वाइन भी करेंगे। और भाई अभय सिंह का हिसाब किताब जो है, यूँ कहें एक दमदार आदमी है, जो जबान करता है वो उस पर कायम रहता है और वो काम जो है उसका संपूर्ण होता है। इसलिए लोग इनसे बहुत संतुष्ट हैं और जबान का वो क्या कहा धनी बताते हैं। और बाकी और लोगों का जो कई मेरे वहाँ एक दफ्तर बना रखा है मैंने डीगल चौराहे पे, वहाँ मतलब काफ़ी आदमी आते हैं, हर एक डिस्ट्रिक्ट से भी आते हैं, क्योंकि मैं हुक्का पानी का वहाँ प्रबंध रहता है, इसलिए हुक्का पीने का तो जरूर जो जो सोचेगा भाई चल उड़े दफ्तर में प्रधान के पास हुक्का पीवाएंगे, तो ये चर्चा चलती है।
हाँ हाँ।
अरे चर्चा के अंदर जो पहले उनका अपना रुझान कम होया था ना, उसकी बजाय कई गुना जो है बढ़ता जा रहा है, दूसरी पार्टियों का घटता जा रहा है।
चार तारीख के प्रोग्राम को लेकर सेक्रेटरी साहब क्या कहेंगे?
जैसा कि प्रधान जी ने और हमारे एक्स एम एल ए साहब ने बताया, भाई चार तारीख को जो है चौधरी abhay singh chautala यहाँ सात बजे झज्जर पार्टी कार्यालय में पहुँच रहे हैं और उस दिन जो है दूसरी पार्टियों के बहुत से कार्यकर्ता और पदाधिकारी जो है शामिल होंगे, क्योंकि आज जनता के अंदर एक ही बात है, यो जो लॉकडाउन जो चला इसमें आम बात यही चल रही है, आम लोग ये कह रहे हैं भाई लॉकडाउन के अंदर दो चीज़ों की छवि सुधरी है, एक तो हरियाणा पुलिस की और एक चौधरी abhay singh chautala की, क्योंकि abhay singh chautala जो है लॉकडाउन के अंदर दूसरे नेता सभी जो है बिलों में बड़े हुए थे, जहाँ किसान की मजदूर की जहाँ भी ज़रूरत पड़ी उन किसानों ने, जहाँ प्रधान जी बता रहे थे जींद में किसानों ने दूसरे नेताओं से संपर्क कराया, धरने पर जो बैठे थे, कोई भी नेता कांग्रेस का या दूसरी पार्टियों का कोई भी वहाँ पहुँचने की हिम्मत नहीं कर पाया और चौधरी abhay singh chautala तुरंत वहाँ पहुँचे, क्योंकि चौधरी abhay singh chautala चौधरी देवीलाल का खून है और चौधरी देवीलाल ने हमेशा किसान और मजदूर की लड़ाई लड़ी है। तो आज जो है पूरे प्रदेश के अंदर एक ही बात चल रही है कि भाई अगली सरकार चौधरी ओम, ओम प्रकाश चौटाला के नेतृत्व में और चौधरी abhay singh chautala इस प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे।
जी धन्यवाद, धन्यवाद। बलराज प्रधान से भी मैं चाहूँगा कि वो भी कुछ बताएं। प्रधान जी, चार तारीख को प्रोग्राम होने वाला है, जितने भी तमाम अभी तक मैंने बात की है, जोश है एक अलग से, लग रहा है कि इनेलो मजबूत होती जा रही है। बलराज प्रधान क्या देखते हैं?
indian national lokdal party Chaudhary Devilal का लगा हुआ पौधा है।
हाँ।
कुछ लोगों ने ये मान लिया था कि चौधरी देवीलाल की नीति दूसरी तरफ है, पर अब जो ये चला चौधरी देवीलाल एक बात कहा करती, जब आप लोग सत्ता में हो तो जनता के हक के कानून बनाओ, अगर आप विपक्ष में हो तो जनता की हक की लड़ाई लड़ो रोड पर जा कर के। वहीं चौधरी अभय सिंह ने किया, जब कोई भी नेता नहीं बोल रहा था, किसान की पेमेंट नहीं हो रही थी, गेहूं नहीं खरीदा जा रहा था, बाहर निकल कर बोले, जैसे पीटीआई की ये चल रही थी उसमें संघर्ष किया। अब लोगों ने मान लिया वापस कि ये जो असली नीति है चौधरी देवीलाल की, वह indian national lokdal ओम प्रकाश चौटाला और चौधरी अभय सिंह के साथ है। इसलिए मेरा मानना है, सभी साथियों का मानना है, जहाँ चर्चा होती है वहाँ अभय सिंह को कहते हैं कि भाई ऐसा नेता नहीं मिलेगा। अब हमारा मानना कि आने वाली सरकार indian national lokdal की होगी। और जैसे सारी बात तो दादा महाराज ने बता दी थी, और जब ये ऐसे ऐसे मजबूत आदमी शामिल होने लग गए तो आप लोग खुद सोच सको हो अब पार्टी कितनी मजबूत होने जा रही है।
खुशी महसूस कर रहे हो, ठीक हुआ ना दूसरी तरफ नहीं गए?
नहीं, मेरा जाने का मतलब देखो, मैंने शुरू से ही मेरा वहाँ बहुत बढ़िया संपर्क था, अभय सिंह से ज़्यादा था, पर जो मेरे दिल और मेरे मन ने मान्या कि अभय सिंह सच्चाई के रास्ते पर है और वह पार्टी को तोड़ने का काम कर रहे हैं। indian national lokdal के तीन लाख कार्यकर्ता थे जिनका बगैर मुंह पूछे सत्रह साल तक जिन्होंने मेहनत करी और सरकार आने वाली थी, दहलीज पर आ चुकी थी और वो पार्टी को पोए पाए खाने को लेकर के भाग गए। इस बात से बड़ा दुख होया और पीड़ित होकर अभय सिंह के साथ रहने का फैसला किया। वो मेरे उनसे बहुत बढ़िया संबंध थे, पर मैंने सच्चाई का साथ देने का अपने दिल से फैसला किया।
ठीक है, ठीक है। युवा साथी हैं अमित गुलिया मेरे साथ। अमित, चार तारीख के प्रोग्राम को लेकर युवाओं में किस तरह का जोश है, abhay singh chautala आएंगे?
जैसा कि अहलावत साहब मेरे से पहले मेरे <clears throat> सीनियर साथियों ने आपको बताया, चार तारीख को abhay singh chautala आ रहा है, तो मैं सभी युवा साथियों और बुजुर्गों से आह्वान करना चाहता हूं कि सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करते हुए भारी संख्या में झज्जर पार्टी कार्यालय में पहुँचे। और दूसरी बात, सैकड़ों युवा साथी चार तारीख को inld पार्टी ज्वाइन करेंगे जी।
जी जी जी, बड़ी बड़ी बात है, बड़ी बात है कि लोग ज्वाइन करेंगे। रमेश प्रधान मेरे साथ हैं। प्रधान जी, चौधरी abhay singh chautala आ रहे हैं, पूरे हरियाणा में जा रहे हैं और तमाम लोगों का ये कहना है, जनता का भी कहना है कि अभय चौटाला इस कठिन समय में भी लोगों के बीच में रहे, किसानों के बीच में रहे, लड़ाई लड़ी है, इससे पार्टी का ग्राफ ऊपर उठा है, क्या मांग के चले?
indian national lokdal party Chaudhary Devilal की बनाई हुई पार्टी है और indian national lokdal पार्टी का चाहे बड़ा नेता हो चाहे कोई छोटा कार्यकर्ता हो, उसकी विचारधारा और उसकी अंतिम इच्छा एक ही है कि हम जनता की भलाई करें, जनता के अधिकारों की आवाज़ बने, जनता के हक की लड़ाई लड़ें।
हाँ।
और indian national lokdal पार्टी का हर कोई सिपाही जो आज बचा हुआ है और जो आने लग रहे हैं, उन्होंने ये देख लिया कि हरियाणा प्रदेश का यदि कोई हित की लड़ाई लड़ेगा, हरियाणा प्रदेश की भलाई करेगा तो indian national lokdal पार्टी ही करेगी। और आज indian national lokdal पार्टी का जो जिम्मेवार व्यक्ति जिसके कंधों पर बोझ है वो चौधरी abhay singh chautala पे है। चौधरी abhay singh chautala जुबान के धनी हैं, ये हर व्यक्ति के जुबान पर आज आवाज़ है।
जी जी जी। तो ये आपने देखा कि इनेलो के तमाम नेताओं से मैंने बात की है। एक बात तो ये ज़रूर कह रहे हैं कि जी कठिन समय में जनप्रतिनिधि लोगों के काम आने चाहिए। चौधरी abhay singh chautala किसान के लिए लड़े हैं, मजदूरों के बीच में लड़े हैं और कहीं ना कहीं ये इनकी बात बिल्कुल ठीक दिखाई देती है, क्योंकि चाहे कोई सी भी पार्टी हो, कोई भी नेता इस तरह से जनता के बीच में आया नहीं जिस तरह से चौधरी abhay singh chautala आए हैं। लगातार लोग शामिल भी हो रहे हैं, जेजेपी से हों, अन्य पार्टियों से हों। कहीं ना कहीं ये तो साफ है कि इनेलो पार्टी का ग्राफ है वो लगातार बढ़ता ही जा रहा है। इनेलो नेताओं का ये भी कहना है चार तारीख को abhay singh chautala का काफ़ी जोरदार प्रोग्राम यहाँ पे होगा, सभी नियमों का पालन करते हुए होगा और कई ऐसे चेहरे हैं जो उस दिन भी शामिल होंगे। शुक्रिया।